हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल FiLmY ReAcTiON में। तो कैसे आप सब, उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छी हूँ आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज जिस video का मैं reaction लेके आई हूँ वो है Pawan Singh का इंटरव्यू, जो कि कल भी मैंने एक पार्ट लेके आई थी, उसका सेकंड पार्ट ये है। आप लोगों ने उस video में बहुत प्यार दिया, उम्मीद है आप इस video पे भी बहुत प्यार देंगे। इस इंटरव्यू में Pawan Singh बात करेंगे Politics की, जो हम देख चुके हैं कि वो बोल रहे हैं कि मैं डंके की चोट पे कह रहा हूँ कि चुनाव तो मैं लड़ूंगा, मुझे कोई रोक नहीं सकता। हाँ, ये अभी तय नहीं है कि कहाँ से लड़ूंगा, कब लड़ूंगा, लेकिन चुनाव तो मैं लड़ूंगा। मतलब Politics में तो ये आएंगे, आज नहीं आएंगे तो कल आएंगे, कल नहीं आएंगे तो परसों आएंगे, लेकिन ये आएंगे। इनका मूड है Politics में जाने का। अब बात रही Akshara Singh एंड Khesari Lal यादव की, तो इन ये जो दो टॉपिक है इन पे भी पवन भैया बात करने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी हम अब ये video स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि अब किस बारे में ये बात करेंगे, Akshara Singh की या खेसारी भैया की। उसके बाद देखते हैं, फिर जब video हम भैया के मुंह से सुन लेंगे उसके बाद हम देखते हैं कि क्या हमारे दिमाग में बात सेट हुई है, क्या इन्होंने हमें बताया है। उसके बाद ही हम देख सकेंगे ना, जब हम video देख लेंगे। तो जल्दी जल्दी video स्टार्ट करते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे।
हूँ कि चुनाव लड़ूंगा, इसको कोई रोक नहीं सकता है, ये फाइनल है।
चलिए, आपने डिसाइड कर लिया तो हम भी ये उम्मीद लगाए बैठे हैं और हम चाहते हैं कि आप अ, बहुत जल्द जनता के बीच सांसद के तौर पे आप दिखें।
हाँ।
पवन जी, क्योंकि बहुत दिन बाद आपसे मेरी मुलाकात हो रही है, पहली बार मेरी मुलाकात आपसे हो रही है और मैंने आपको टीवी पे देखा है, मैंने आपको फिल्मों में देखा है, गाते हुए देखा है, बचपन से देख रही हूँ मैं आपको।
अरे
हमारे इलाके में आपका बहुत महत्व रखता है, हमारा इलाका जो है वो आपको as a singer, as a अभिनेता बहुत मानता है, एक आदर है आपको लेकर।
अरे
पवन जी एक ऐसे शख्सियत हैं, होली में अगर ले लो तो पवन जी, दिवाली ले लो बिहार में तो पवन जी, दुर्गा पूजा ले लो तो पवन जी, मतलब पवन जी के गाने नहीं बजे तो हमारे यहाँ त्यौहार नहीं मनता।
अरे
तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि आखिर वो पवन जी खुद को कैसे अ, सबके बीच में रखने के लिए मजबूत रखते हैं, क्योंकि दिक्कतें हर लोगों के बीच में आती है, पवन जी के भी लाइफ में दिक्कत आती है, तो ये कैसे परेशानियों को झेल के मजबूती के साथ रहते हैं?
एक सफल इंसान के पीछे बाधाएं तो बहुत आती हैं, वो सिर्फ Pawan Singh ही नहीं है, चाहे कोई भी कलाकार हो या कोई भी बड़े लेवल पे बैठता हो, कोई भी इंसान हो। जहाँ तक आपने बोला, देखिए स्टार बनना बहुत बड़ी बात नहीं होती है।
हम्म।
मान लीजिए आज के डेट में तो ऐसे ऐसे भी बच्चे हैं गाने वाले जो यूट्यूब पे गाना आया, उस आर्टिस्ट का गाना 500 मिलियन है, 600 मिलियन है, 200 मिलियन है, किसी का 300 मिलियन है। गानवा तो हिट हो गया है, देखिए, एक गाना हिट होता है जो सिर्फ यूट्यूब पे व्यूज लाता है, मार्केट में सुनाई नहीं देगा।
हम्म।
हम्म।
एक गाना ऐसा हिट होता है जो यूट्यूब पे कम व्यूज होगा बट मार्केट में निकलेंगी तो आपको वही गाना सुनाई देगा।
ज़्यादा सुनेंगे।
तो ऑडियंस का प्यार कब कहाँ किस तरीके से मिलेगा इसकी कोई ये नहीं है, सब उन्हीं के हाथ में है। तो 500 मिलियन हो गया है बट गाना हिट है, बट किसी को ये नहीं पता है कि इसका सिंगर कौन है, इस आर्टिस्ट में, इस गाने में कौन सा आर्टिस्ट ने काम किया है।
सुनेगा।
किसी को भी
हम्म।
काम ऐसा करना चाहिए। देखिए, कलाकार एक मेहनत करता है, कोई रातों रात स्टार बन जाता है और रातों रात गायब भी हो जाता है, बट Pawan Singh को मेहनत करते हुए 32 साल हो गया।
हम्म। बत्तीस साल।
आज भी ऐसा ये है इस डिजिटल, डिजिटल दुनिया में भी हम लोग अपना जीवन शुरू किए थे कैसेट से, फिर सीडी पे आए, आज यूट्यूब पे आ गए हैं। तो हाँ, एक चीज़ मैंने हमेशा ये किया है, आज पुराने हीरो का नाम ले लूँ मैं, सीनियर पुराना नहीं बोलूँगा मैं, पुराना नहीं बोल सकता क्योंकि बड़ा बड़ा होता है। <clears throat> आप अपना सिस्टम बदलते रहिएगा ना
हम्म।
तो आप मार्केट में हमेशा नए रहिएगा।
हम्म।
किसी को धोखा मत दीजिए, बट आप मेरे पास हैं, कोई नया आया और बोला कि भैया मेरा चीज़ सुनिए ना, हाँ बेटा जी, बि-, बिल्कुल सुनाइए। तो अगर वो चीज़ भाग गया तो मैं ये नहीं देखता हूँ कि वो नया है कि पुराना है। हाँ, ये भी
नहीं तो पवन ने ये जादू कैसे बरकरार रखा, क्योंकि पावर स्टार कहते हैं और वो पावर जो 32 साल पहले हुआ करता था वो पावर अभी भी बरकरार है, वो पवन आज भी वही पवन है।
आज भी है।
वही मैं पूरा करने जा रहा हूँ। हाँ, ये भी है मेरा कि अगर कोई आ गया, साथ दिया, हिट हो गया तो मैं इसको भूल जाऊँ, नहीं। मेरे नज़र में जो पहले महान था, अगर नया आया तो उनका स्थान सेकंड है। मेरे जीवन में वो फर्स्ट कभी नहीं हो सकते।
हम्म।
फर्स्ट जिससे मेरा दोस्ती है, जिससे मेरा म, लगाव है, जिससे मेरा काम है, उसके साथ काम करूं चाहे ना करूं, बट स्थान दिल में फर्स्ट उसी का है।
हाँ, अटैचमेंट।
होता है ना कि हाँ केहू आइल नया साथ, साथ हिट हो गया तो इसको भूल गया, नहीं, ऐसा नहीं है।
सही बात। हम्म।
आशीर्वाद सबका चाहिए। रही बात, किसी भी आर्टिस्ट को सोचना चाहिए कि मैं ऐसा काम करूं कि लंबे रेस का घोड़ा बनूं,
हम्म।
हम्म, बिल्कुल।
ठीक ना। और वो कलाकार टिकाऊ, टिकाऊ कलाकार वही होता है जिसको माताएं बहनें पसंद करती हैं।
ये तो है।
तो मैंने हमेशा से ऐसा ऐसा गाना मार्केट में दिया है जो 20 साल पहले भी मैं गाता था मंच पे, और आज भी Pawan Singh उस गाने को शुरुआत करता है, वो चाहे सैड सॉन्ग हो या रोमांटिक सॉन्ग हो, तो हमारे ऑडियंस चिल्ला देते हैं।
हम्म। नहीं बिल्कुल।
ये मेरा सबसे बड़ा संपत्ति है। तो किसी भी कलाकार को सोचना चाहिए कि अगर हम ऑटो में बानी तो फोर व्हीलर में भी बजूं, घर में भी बजूं, रोड पे भी बजूं, ऑडी में भी बजूं, हर हर स्थान पे बजूं।
मतलब एक्सेप्टेबल टू ऑल, सर्वाहारी होना चाहिए।
हाँ, तो मैंने ये मैंने अपने जीवन में हमेशा कोशिश किया है कि मैं नया करूं, कुछ कुछ काम ऐसा करूं जिस काम को घर में देखा जाए और घर में सुना जाए।
अभी मैंने बोला कि पवन कैसे जादू बरकरार रखा, तो मुझे लगा कहीं आप ये पलट के ना बोलते कि नाम के आगे जी लगाइए, पवन जी बोलिए नहीं तो नहीं चलेगा।
अरे बाप रे बाप। नहीं नहीं, देखिए क्या है, इसको अच्छाई कहिए या बुराई कहिए, मैं जीवन में किसी से मिलूं, ये मेरा नेचर है।
हम्म।
हम एक दूसरे को अगर जान जाए तो तुम आप आप सॉरी आप पवनवा बोलिए ना, या आजकल जिस लैंग्वेज में बातें होती हैं दिल्ली में, मुंबई में, या थोड़ा उसको हाई प्रोफाइल बोला जा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मार दो चलेगा।
हम्म।
बट पहली मुलाकात में आप कितने भी बड़े हो और तुम कान में आ गया तो वो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता।
हम्म।
आप आप हैं तो मैं मैं हूँ।
नहीं,
नहीं सही
पह,
शायद यही जो स्पष्ट शब्द है
बात है ये।
पहली मुलाकात में तुम क्यों?
लोगों को पसंद आता है पवन जी।
आप ठीक है बड़े हैं तो आप बड़े हैं तो हम भी तो कुछ हैं, या कुछ नहीं है फिर भी एक बच्चा भी आता है मिलने के लिए तो आप ही निकलता है,
बिल्कुल बिल्कुल। इज्जत।
हम्म।
आदमी घुल मिल जाता है तब तुम निकलता है।
हाँ।
हम्म।
ये मेरा नेचर है। बाकी बाकी हमारे
ये बचपन से ही आप ऐसे थे, कम बोलने वाले, सटीक जवाब देने वाले?
हम तो इतना ना बोलते थे ना पहले,
हम्म।
मैं जिस शूटिंग में काम करता था किसी को चैन से बैठने नहीं देता था, इतना बदमाशी करता था, इतना मैं फनी था।
हम्म।
लेकिन लेकिन वही बात है, चुप रहता हूँ फिर भी फिर भी कंट्रोवर्सी में Pawan Singh, जिधर देखिए आपको पवन सिंह दिखेगा। हाँ, किसको क्या हुआ Pawan Singh, उधर क्या हुआ Pawan Singh, इधर क्या हुआ Pawan Singh. आज जो सिंगिंग शुरू किया, आज जो एक्टिंग शुरू किया, उस, उसका भी कॉम्पिटिटर कौन है?
Pawan Singh.
Pawan Singh. कोई दिक्कत नहीं है,
तो इस कंट्रोवर्सी से आपको फर्क पड़ता है?
कोई फर्क नहीं पड़ता।
झाड़ के निकल जाते हैं।
माता माता पिता गुरु भगवान ऑडियंस, अगर ये आशीर्वाद आपके सर पे है तो फिर कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो चाहे Pawan Singh हो या कोई भी आर्टिस्ट हो या कोई भी इंसान हो।
मैं आपको कुछ जी पवन जी कुछ फ़ोटोज़ दिखाना चाहूँगी आपको, हालांकि आपको फ़ोटो स्क्रीन पे मिल जाएगा।
हम्म
इससे इससे जुड़ी मेमोरी मैं जानना चाहूँगी। कुछ फ़ोटोज़ हैं आपका मेरे पास।
कितने पतले थे।
दिखावा दादा, अरे बाप रे बाप,
ये कब की फ़ोटो है?
ये तो हमके पते नहीं है कि हम कब उस टाइम मोबाइल था कि नहीं था, कि कैमरा के फोटो है कि काथी के फोटो, हमको हमको ध्यान ही नहीं है।
नहीं, इनका नाम भी पवन ही है।
हाँ, अब वायरल तो हुआ था एक समय में ये भी कि हाँ ये देखिए पहचानिए कौन। <laughs>
मुझे लगता है कि जब आपने स्टार्ट किया था करियर तब का ही है।
उतना ध्यान नहीं है बाबू।
चलिए ये एक फ़ोटो देखिए, ये कब की फ़ोटो है?
कौन से फिल्म का लुक है ये?
मुझे लगता है आप संगीत, अ, की तैयारी कर रहे हैं, कोई तो गाना आपका।
मैं हम घर में बैठा लोग कहीं लग रहा है कोई किसी म्यूजिक मीटिंग में ही बैठा हूँ।
हम्म, ये
ये हमारी माँ हैं, चाची हैं, हमारे पापा हैं, वो पवन है, वो मेरा बीच वाला बड़ा भाई गुड्डू भैया है, ये छोटा भाई ऋतिक है। ये
इस तस्वीर पे आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो मैंने भी देखी है।
कैप्शन।
इस तस्वीर पे थोड़ा सा गुस्से में था, मुंह से कुछ निकल गया था जो कि हमको नहीं, नहीं निकालना चाहिए, बट क्या करिएगा, मैं भी इंसान हूँ ना, उतना ही उंगली करो जितना बर्दाश्त हो सके।
हम्म, एक, एक ये तस्वीर देखिए, एक्शन मोड में Pawan Singh, क्या कह क्या रहे हैं आप इस फोटो में?
कितने अच्छे लग रहे हैं,
हो सकता है डायरेक्टर को कुछ सुझाव दे रहा हूँ,
समझा रहे हो।
इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं।
ऐसे करिए, थोड़ा ऐसे करेंगे तो अच्छा आएगा।
ये तस्वीर
तो इस तस्वीर को दुनिया भी देख रहा है ना, कोई बात नहीं,
जी नहीं, जो हमारा पास्ट है वो पास्ट हमें अपनाना चाहिए ना पवन जी, इस पे क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल। इसके लिए ना ऋचा जी मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है,
हम्म,
ठीक ना। मेरे जीवन में जो मैं देवी पाया था, जो लक्ष्मी पाया था, इन, इनको मैंने खो दिया। और इनको जब खो दिया तो फिर उम्मीद भी ख़त्म हो गया कि मुझे, मुझे ये देवी नहीं मिल पाएगी।
मिलेंगी।
मैं अपने जीवन में
कोई बात नहीं। हम्म,
जाए पगलो काहे ला ऐसा कैलू, क्या बोलूं, चलो ठीक है, कुछ भी है जो तुमने किया, मैं अच्छा हूँ, ख़राब हूँ, गलत हूँ या सही हूँ, वो उनको पता है। मैं, मैं कोई सफाई नहीं दे, दे सकता बाबू। लेकिन मैंने अपने जीवन में अफसोस अगर किया तो सिर्फ इसी के लिए, बाकी मेरे जीवन में कुछ ऐसा मिला ही नहीं जिसका अफसोस करूं कि हाँ ये आया था चला गया, वो चाहे मेल हो या फीमेल हो। मेरे जीवन में उनचालीस साल के करियर में किसी चीज़ का Pawan Singh को अफसोस है तो सिर्फ और सिर्फ यही हमारे जीवन में देवी आई थी जिसको मैंने खो दिया, इससे ज़्यादा नहीं बोलूँगा।
इमोशनल हैं आप बहुत पवन जी, मुझे लगता है।
हाँ।
तो वो कैसे शुरुआत हुई मैं वो आपसे जानना चाहूँगी। आप आरा से आते हैं, एक छोटे से जगह से आते हैं, वहाँ पर उस समय उस ज़माने में कैसेट्स का ज़माना जब होता था, सिंगिंग करना बहुत बड़ी बात होती थी। पवन जी आपको खुद पता था कि आप एक सिंगर बनने वाले हैं या कि, किसी ने आपको कोई गॉड फादर मिला वो कहा कि नहीं आप अच्छा गा सकते हैं?
मेरे चाचा ही हमारे गुरु हैं।
हम्म।
देखिए बचपन में क्या है ना, बचपन में मैं बहुत गरीब घर से था, आज भी गरीब हूँ, मैं अमीर नहीं हूँ। हाँ दिल का अमीर हूँ, दुआ की संपत्ति है मेरे पास, पैसा नहीं।
हम्म।
तो जी बहुत अच्छा इंटरव्यू लगा मुझे, लेकिन इन्होंने इतनी सारी फ़ोटोज़ दिखाई इनके पास्ट के, है ना, जब ये छोटे थे, जब बिल्कुल पतले से थे, जब इनका करियर स्टार्ट हुआ था, जब ये गुस्से में थे, तब इन्होंने एक बार भी फ़ोन अपने हाथ में नहीं लिया। आप लोगों ने नोटिस किया होगा जब इनकी एक्स वाइफ मतलब जो अब इस दुनिया में नहीं है वो फ़ोटो आई तो कैसे मतलब फ़ोन हाथ में लेके, यार ये इनके चेहरे से दिख रहा था कितने इमोशनल हो गए थे, है ना। इनके पास, वो कह रहे हैं कि मेरे पास वर्ड्स ही नहीं है, और वाकई में लग रहा है कि इनके पास वर्ड्स नहीं है, ये बहुत प्यार करते हैं अब उनको। लेकिन वही है ना कि अब ये कह रहे हैं कि मैं उम्मीद भी नहीं कर सकता कि वो मेरी लाइफ में वापस आएगी, क्योंकि वो पता नहीं अब कहाँ है, वो नहीं आ सकती। मैं दिल से सच्ची में दुआ करती हूँ कि जो भी किसी को प्यार करता है ना, वो भगवान कभी उसे एक दूसरे से दूर ना करे। बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। और आप लोग भी, हम भी, हर कोई जो भी मेरी वीडियो देख रहा है वो भी, और जो भी मेरी वीडियो मतलब मेरी बात सुन के किसी को ये बात बता सकता है ना, चाहे कोई गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी रिलेशन हो, प्लीज़ एक बात की गांठ बांध के रख लो, जो रिश्ते आपके पास है ना उनकी अभी अहमियत कर लो, उनके जाने के बाद आप लोग बहुत पछताओगे। और कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती है कि वापस नहीं आ सकते भाई, आखिर उसकी शादी हो जाती है या कुछ और हो जाता है तो वो वापस नहीं आ सकते हैं। तो जो आपके पास है ना, जो इंसान आपका हंड्रेड परसेंट कर रहा है, जो आपको बहुत प्यार करता है, प्लीज़ उसका दिल से आप लोग भी प्यार करो, इज्जत करो, उसको बहुत प्यार दो। ऐसा ना हो कि कल को आपको पछताना पड़े। देखो पैसा है कमाओ, ऑब्वियसली पैसा कमाओ, इच्छा पूरी करने के लिए पैसा होना चाहिए, लेकिन इतना ना पैसे के पीछे भागो कि जो आपके पास एक एसेट्स है ना आपका, जो जो आपके बीवी बच्चे या जिससे भी आप प्यार करते हो, वो अगर दूर चले गए ना, आप कभी फिर क्या करोगे यार। अगर किसी इंसान के पास पैसा है और उसके पास प्यार करने वाला नहीं है ना, तो कितना ही बड़ा बंगला हो वो अधूरा अधूरा फील होगा। पैसे से आप प्यार नहीं खरीद सकते, है ना। अगर आपके पास पैसा है, ठीक ठीक है, ज़्यादा नहीं है, बस इतना है कि आपका अच्छा गुजारा हो जाए, और आपके पास प्यार करने वाला ना, तो आपकी अच्छी ज़िंदगी कट जाएगी। प्यार करने वाला पार्टनर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। प्लीज़ इज्जत करें, कदर करें उस इंसान की जो आपको बहुत प्यार करता है। प्लीज़ उसको आप अपना हंड्रेड परसेंट दो। मैं नहीं चाहती कि कोई भी अब ऐसे इंसान को खो दे जो उसको बहुत प्यार करता है। तो इसी के साथ मैं इस video को भी यहीं पे करती हूँ ख़त्म। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। टाटा बाय बाय।